नमस्कार, बहुत बहुत स्वागत है आपका। अगर मैं आपको कहूं कि आप यारलुंग त्सांगपो को जानते हैं तो शायद आप भी सोचेंगे कि ये क्या नाम है, लेकिन अगर मैं आपको कहूं कि आप ब्रह्मपुत्र नदी के बारे में जानते हैं तो शायद आप बोलेंगे बिल्कुल, नाम तो सुना है, भारत की सबसे चौड़ी नदी भी है। तो खबर इसी से जुड़ी हुई है। खबर जुड़ी है ब्रह्मपुत्र नदी पर, क्योंकि भारत के हिस्से में जैसे ही ये नदी प्रवेश करती है इसका नाम ब्रह्मपुत्र नदी हो जाता है। जबकि जब ये चीन से निकलकर आती है और तिब्बत के कई हिस्सों को भी सींचती है और चीन के कई, खासतौर पर पूर्वी चीन के हिस्से से निकलकर जब ये भारत की तरफ भी, दक्षिण की तरफ आती हुई भारत की तरफ भी आती है और फिर बांग्लादेश का एक बहुत अहम हिस्सा भी सींचती है, असम से होती हुई निकलती है और उसके बाद बंगाल की खाड़ी में इसका विलय हो जाता है। तो इस बीच जब ये चीन से आती है तो इसका नाम है यारलुंग त्सांगपो, इसे यारलुंग त्सांगपो कहा जाता है वहां पर। अब इस खबर की रेलेवेंस क्या है? दरअसल चीन एक डैम का प्रोजेक्ट वहां पर क्रिएट कर रहा है और कोशिश ये कर रहा है कि ब्रह्मपुत्र नदी का जितना ज्यादा पानी हो सके उतना ज्यादा पानी रोक दिया जाए। ये जो प्रोजेक्ट है ये ब्रह्मपुत्र नदी पर 60 गीगावाट का बन रहा है, मेगावाट नहीं गीगावाट का बन रहा है। यानी ये न सिर्फ चीन को बल्कि चीन जहां जहां बिजली देना चाहेगा वहां पर भारी मात्रा में, इसमें आप समझिए इसे इस तरह से कि तकरीबन भारत में जब आप मेगावाट्स की बात करते हैं और ये जो जहां पर अभी जो ग्लेशियर फटा है ऋषिगंगा हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट पे, वहां पर तकरीबन 60 किलोवाट का जो है पावर प्रोजेक्ट की तैयारी चल रही थी। वो कमीशन हो चुका था 2020 में और वो अगर पूरा हो जाता तो 3 से 4 राज्यों को वहां पर बिजली मिलती। तो सोचिए ये जो प्रोजेक्ट है जो कि 60 गीगावाट का है, इसका कितना ज्यादा असर होगा, इसका कितना ज्यादा इंपैक्ट होगा। लेकिन बिजली से इतर जो एक खबर है वो भारत के लिए क्यों डराने वाली है वो भी आप जान लीजिए, क्योंकि जब चीन वहां पर पानी रोकना शुरू करेगा तो चीन अपने हिसाब से उस पानी का फ्लो तेज कर पाएगा, उसके फ्लो को कम कर पाएगा। यानी जब चाहे चीन भारत में बाढ़ लाने के काबिल अपने आप को कर लेगा और जब चाहे सूखा क्रिएट करने के लिए भी अपने आप को उस काबिल कर लेगा। यानी पूर्वोत्तर का जो पूरा का पूरा राज्य है, खास तौर पूरा पूर्वोत्तर के जो पूरे के पूरे राज्य हैं भारत के, उस पर इसका बहुत ज्यादा असर पड़ने वाला है। ब्रह्मपुत्र नॉर्थ ईस्ट की एक तरह से लाइफलाइन है india में, क्योंकि गंगा उस तरफ ट्रैवल नहीं करती है। अगर आप गैंगटिक प्लेन्स को देखेंगे तो वो उत्तराखंड से होते हुए, फिर आपका उत्तर प्रदेश होते हुए, फिर बिहार को छूते हुए, इसका थोड़ा सा हिस्सा जो है फिर उसके बाद डाइवर्ट भी करता है, लेकिन उसमें कुछ और राज्यों को जैसे झारखंड का नाम लेना गलत होगा, लेकिन उसके बाद पश्चिम बंगाल से होते हुए सुंदरबन डेल्टा बनाता है और उसके बाद फिर बंगाल की खाड़ी में ये ये चली जाती है। लेकिन उससे आगे के जो राज्य हैं हमारे, जिसमें असम का जिक्र है, इसके अलावा त्रिपुरा है, मेघालय है, मिजोरम है, मणिपुर है, arunachal pradesh है, नागालैंड है, इन सारे राज्यों की अगर कोई लाइफलाइन है तो वो ब्रह्मपुत्र नदी है। और अगर चीन ये करने में कामयाबी हासिल कर लेता है तो इसका बहुत बड़ा इम्पैक्ट भारत पर भी पड़ने वाला है। बहुत बहुत शुक्रिया इस वीडियो को देखने के लिए।